हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने YouTube channel meetutalks पर। मेरे चैनल के और भी वीडियोस देखने के लिए आप अपने YouTube के सर्च बॉक्स में टाइप करें meetutalks, और अगर मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबाएं और लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि लद्दाख में चीन के साथ तनाव के बीच सरकार ने चीन के खिलाफ आर्थिक कार्रवाई शुरू कर दी है। सोमवार यानी 29 जून को सरकार ने देश की सुरक्षा के लिए 59 चाइनीज़ ऐप्स पर बैन लगा दिया है, जिसकी पूरी लिस्ट मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दी है। इन ऐप्स को इस्तेमाल करने पर कार्रवाई भी हो सकती है, तो अगर आपने इसे अपने मोबाइल फ़ोन से अभी तक डिलीट नहीं किया है तो फ़ौरन कर दीजिए। Share it, UC browser, beauty plus, YouCam makeup, clash of king, tough factory और कैम स्कैनर जैसे फेमस ऐप्स के अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे tiktok, हेलो, वीचैट, लाइकी पर भी बैन लग चुकी है। लेकिन अब सवाल ये है कि इनके यूज़र्स का क्या होगा? क्या उनका अकाउंट सस्पेंड हो जाएगा? इन सब सवालों के जवाब की सबको तलाश है। तो चलिए शुरू करते हैं। सरकार चीन से इंपोर्ट पर भी बैन लगाने पर काम कर रही है। सरकार ने इन ऐप्स पर बैन क्यों लगाया? क्योंकि सरकार को इन ऐप्स के गलत इस्तेमाल को लेकर कई शिकायतें मिल रही थीं कि ये ऐप्स एंड्रॉयड एवं आईओएस प्लेटफॉर्म से डाटा चोरी कर रहे हैं, जिससे देश की सुरक्षा खतरे में है तथा इन सभी ऐप्स के सर्वर भी भारत में नहीं हैं। इसीलिए भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने चाइनीज़ ऐप्स की एक लिस्ट तैयार करके सेंट्रल गवर्नमेंट से इन पर बैन लगाने की अपील की थी। कई टीवी सेलेब्स जैसे निया शर्मा, कुशाल टंडन, काम्या पंजाबी और मनवीर गुर्जर सहित कई लोगों ने सरकार के उठाए गए इस कदम की प्रशंसा की है। आपको बता दें कि भारत चाइनीज़ स्मार्टफोन्स और ऐप्स के लिए दुनिया का सबसे बड़ा बाजार है, क्योंकि भारत में लगभग 100 करोड़ से ऊपर लोग इंटरनेट का यूज़ करते हैं। ऐसे में चाइनीज़ ऐप्स को भारत में बैन करना चीन के खिलाफ एक बहुत बड़ी कार्रवाई है। लेकिन चीन को सबसे ज़्यादा घाटा tiktok को बैन करने से हुआ है। आपको बता दें कि tiktok पहले म्यूजिकली के नाम से फेमस थी, लेकिन बाद में इसका नाम tiktok कर दिया गया। ये ऐप सितंबर 2016 में Chinese tech company ByteDance द्वारा चीन में लॉन्च हुआ, लेकिन 2018 में ये बहुत प्रचलित हो गया। अक्टूबर 2018 में ये अमेरिका में सबसे ज़्यादा डाउन डाउनलोड की जाने वाली ऐप बन गई। लेकिन अब इलेक्ट्रॉनिक और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने google और एप्पल से इसे हटाने के लिए कहा है।
भारत में tiktok के 12 करोड़ मंथली एक्टिव यूज़र्स हैं, जिससे कि चाइना को सिर्फ tiktok से ही 30 से 40 परसेंट हिस्सा भारत से आता है। क्योंकि अब tiktok पर रोक लग गई है तो आप उसके बदले कई इंडियन ऐप्स को भी अपने मोबाइल में जगह दे सकते हैं। इसके अलावा यूट्यूब भी tiktok की तरह ऐप बनाने में लगा हुआ है। जानकारी के अनुसार शॉर्ट्स कोई अलग ऐप नहीं होगी, ये यूट्यूब में एक ऑप्शन की तरह मिलेगी। चाइनीज़ ऐप्स के भारत पर बैन लगाने से देश अब आत्मनिर्भर बनेगा और वहीं दूसरे देशों को भी आत्मनिर्भर बनने का संदेश देगा। इसके अलावा आपको इस वीडियो से रिलेटेड और भी जानकारी चाहिए तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो please subscribe my channel and like और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोबारा मिलते हैं फिर नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।